हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज नाउन का एक्सरसाइज नंबर फोर सी देखते हैं। ये नाउन पर आधारित है। नाउन मैं पढ़ा चुका हूँ, अगर नहीं देखें आप वीडियो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा, उसको भी आप देख लीजिए ताकि आपको कम्प्लीटली पूरा समझ में आ जाए। ये आपका अल्टरनेटिव बेस्ड क्वेश्चन है, विकल्प टाइप में पांच वाक्य दिए गए हैं आपके नए बुक में, जो एक्सीलेंट की बुक आपके पास नई किताब होगी तो उसमें पांच वाक्य दिए गए हैं, पांचों का आंसर आपको इसी में से बताना है खोज के। देखिए पहला वाक्य आपका क्या कह रहा है कि पहले तो डायरेक्शन पढ़िए, pick up the rightly corrected sentence in the following ones. निम्नलिखित में सही ढंग से लिखे गए वाक्यों को क्या करिए, पिकअप माने पिकअप माने छांटो। तो पहला वाक्य कह रहा है my friend's wife's brother has come, मेरे पत्नी के भाई का से मेरी सॉरी my friend's wife मेरे दोस्त की पत्नी ब्रदर, मेरे दोस्त के पत्नी का भाई हैज़ कम आया है, तो दोस्त के पत्नी का भाई आया है, ठीक है। तो अब कहने का मतलब देखिए इसका आपको करेक्ट करना है। तो देखिए ग्रामर का रूल ये कह रहा है कि डबल डबल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग नहीं करते हैं। अगर दो बार एपोस्ट्रोफी ऐसा जाएगा, फ्रेंड्स माने दोस्त की पत्नी यहाँ तक तो सही, फिर पत्नी के भाई भी उसमें, दोस्त की पत्नी के भाई के, तो डबल एपोस्ट्रोफी ऐसा आता है। तो सबसे पहले हम दो दूसरे एपोस्ट्रोफी एस के बाद वाले को पहले लिखते हैं, फिर ऑफ का प्रयोग करते हैं। तो देख लीजिए ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। दूसरे वाला ब्रदर कहाँ पहले है, किस वाक्य में है, दो ठोर में है, एक बी में है, एक ठे सी में है, उसके बाद ऑफ दोनों में है, ठीक। तो द ब्रदर ऑफ, उसके बाद तुरंत my friend लिखा जाएगा, तो माई, ठीक है। तो द ब्रदर देखिए दो में ही, दो में ही आपको देखना, पहला उसी काट देना, ट्रिक भी जानते रहिए हल करने का। The brother of my friend, friend देखिए यहाँ भी है, फ्रेंड्स वाइफ, ठीक है। तो फ्रेंड्स वाइफ जो है हैज़ कम, तो दूसरा वाला सही मिल जा रहा है, क्योंकि देखिए जब बाद वाला ब्रदर पहले कर देंगे तो ये वाला फर्स्ट ऑफ ये सट जाएगा वाइफ के साथ, तो वाइफ के साथ जो है इसमें लगा है डी वाले में, इसलिए हो नहीं सकता। और बचा क्या है बी, ठीक है। तो बी वाला एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। The brother of my wife, my friend's wife, मेरे दोस्त की पत्नी का भाई हैज़ कमाया, तो बी वाला एकदम करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, बी फॉर बॉल। दूसरा है I have my sympathies with you, मेरी सहानुभूति आपके साथ है। तो पहली बात तो सिंपैथी का बहुवचन आपको सिंपैथी काइंडनेस ये बताया गया, इसका बहुवचन नहीं बनता है, एक वचन में प्रयोग होता है। तो आप देख लीजिए सिंपैथी का एक वचन कहाँ है, पहले में बहुवचन बनाया ये गलत है, दूसरे में भी गलत है, तीसरे में I have my sympathy with you ये एकदम सही है क्योंकि चौथे में भी सिंपैथीज कर दिए, तो सी वाला आपका करेक्ट आंसर है। अगला है the committee is divided in on my issue, समिति मेरे मुद्दे पर डिवाइडेड माने बट गई, तो समिति नहीं बटेगी, समिति के लोग बटेंगे। अगर डिवाइडेशन होगा कमेटी के साथ तो कभी भी डिवाइड या डिवाइडेड आएगा तो, तो कमेटी को, को हमेशा जो है क्या किया जाएगा, बहुवचन उसके साथ यूज किया जाएगा वर्ब। तो द कमेटी, हाँ इसका बहुवचन क्या, are, are divided on my issue, सही है, ठीक है। तो माई इशू इज़, ये तो बिल्कुल गलत है, कमेटी के साथ हैज़ लगेगा नहीं क्योंकि डिवाइड हो रहा है, तो इज़ डिवाइडेड भी गलत है, ठीक है। इस मुद्दे पर जो है मेरे साथ कमेटी इज़ डिवाइडेड बढ़ जाती है, तो ये गलत है, ये सब गलत है। तो यहाँ इसके साथ इज़ है भी गलत है। तो committee are divided on my issue, मेरे मुद्दे पर जो है डिवाइडेड हो जाती है, बढ़ जाती है। तो पहला सही है, तो कमेटी के साथ इज नहीं आर लगे क्योंकि डिवाइडेड है, इसलिए अगर वन पॉइंट होता वन, ठीक है, तो उसको जो है एक बात पर रहती है तो फिर डिवाइडेशन नहीं होता, तो वो माना जाता है कमेटी, ठीक है, एक समूह को बताता है। लेकिन अगर बट जा रहे तो वहाँ के व्यक्तियों को बताता है, तो व्यक्तियों को बताने के लिए डिवाइड के नाते कमेटी के साथ आर लगे। अगला है Nirala wrote many poetry on nature, Nirala ने प्रकृति पर कई किताबें लिखा, मैनी सॉरी मैनी पोट्रीज, कई काव्य लिखे हैं, कविताएं लिखे हैं। निराला जो है कई कविताएं लिखे हैं किस पर, प्रकृति के ऊपर। तो निराला रोट देखिए मेनी पोट्रीज, तो, तो मेनी साथ पोट्रीज तो लिखा नहीं जाता है, ठीक है, तो मेनी पोएम्स हो जाता है। पोएम का बहुवचन बनता है, पोट्री का बहुवचन नहीं होता। पोट्री मैंने कहा, प्रोम माने कविता। निराला ने प्रकृति के ऊपर कई कविताएं लिखी, तो मेनी पोएम्स ऑन नेचर। तो पोट्रीज का आपको क्या करना है, पोएम्स का देना, काउंटेबल नाउन हो जाएगा, क्योंकि पोट्रीज नहीं लिखा जाता, कविताएं का अंग्रेजी पोट्री लिखा जाता, ठीक है। तो पोट्री जो है लिखा जाता है, तो भाई मेनी है तो इसलिए पोएम्स कर दीजिए, कई कविताएं, बात खत्म। अगला I gave her a ten rupee note, मैं उसे दस रुपये का नोट दिया, तो हो जाएगा I gave her a ten rupee note. तो सही कौन सा है, I gave her a ten rupee note, I gave her note for ten rupees, for तो हो ही नहीं इसका। I gave her a ten rupee note, मैंने उसे दिया एक दस रुपये का नोट। अब देखिए ये पहला टेन रुपी नोट है, इसमें भी है। जानते गलती क्या, बहुत बारीक गलती है इसमें, पहला नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि टेन रुपी दस रुपये का एक ही नोट देना है, तो टेन और रुपी के बीच में हाइफन रहना चाहिए। हाइफन कहाँ है, सी वाले में। I gave her a ten rupee note, बाकी गलत हो जाएगा। शब्द भले वही है लेकिन हाइफन का भी महत्व होता है। ये नोट आपका नाउन है, इसके पहले टेन रुपी ये हाइफन से जुड़ा है, तो इसको हम कहते हैं एडजेक्टिव का काम करता है ये, इसलिए इस, इस ठीक है, इसमें कुछ छेड़खानी नहीं करते हैं, तो इसके बाद वाले को हम लिख देते हैं ए टेन रुपी नोट, मैं उसे एक दस रुपये का नोट दिया। आई होप समझ में आ गया इस अब अगली वीडियो में आपको प्रोनाउन की एक्सरसाइज हल कराया जाएगा। इसके अलावा आपको सब कुछ आगे पढ़ाया जा रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे को दबा लीजिए। अगर नहीं आप देखें हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में इसका दे दे रहा हूँ, मार्च वीडियो का नाउन का, उसको देख लीजिए, फिर प्रोनाउन का भी देखते रहिए, एक्सरसाइज करते रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching video.